सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UP Police Constable की री एग्जामिनेशन डेट जारी हो चुकी है और डेट जारी हो जाने के बाद अब यहाँ पे कुछ सवाल हैं जिनके जवाब आप सभी चाहते हैं, जैसे कि एडमिट कार्ड कब तक जारी होंगे, किस तरीके से जारी होंगे, एडमिट कार्ड किन किन कैंडिडेट के जारी होंगे, क्या सभी कैंडिडेट के एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे, और साथ ही में जो आप सभी का ट्रैवल के लिए पास रहेगा वो किस तरीके से वैलिड रहेगा, वो सभी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगी। अगर आपने UP Police Constable का फॉर्म अप्लाई किया था तो ये वीडियो आप सभी के लिए रहने वाली है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो मैं ट्रेवल पास के बारे में आप सभी को बता देना चाहता हूं कि यहाँ पे पॉइंट नंबर सिक्स में जो आज का एक प्रेस नोटिस जारी किया गया था, इसमें अगर आप देखेंगे तो उक्त परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम की निःशुल्क बस सेवा की सुविधा रहेगी। अभ्यर्थी अपनी सुविधा अनुसार इसका लाभ ले सकते हैं, जिसके लिए बस से यात्रा करने वाले अभ्यर्थियों को अपने प्रवेश पत्र की अतिरिक्त दो प्रतियां डाउनलोड करनी होंगी तथा उसकी एक प्रति परीक्षा केंद्र से जनपद तक की यात्रा एवं दूसरी प्रति उपरांत अपने जनपद तक की यात्रा के लिए बस कंडक्टर को प्रस्तुत कराना होगा। यानी कि जो आपका एडमिट कार्ड आएगा उसकी तीन कॉपी की आपको जरूरत पड़ने वाली है, उसकी तीन कॉपी आप डाउनलोड कर लेना। एक तो आपको एग्जाम सेंटर के लिए लेके जानी होगी, साथ ही में दो जो आपकी कॉपी रहेंगी उसमें से एक कॉपी आपको यूज करनी है जहां आपका एग्जामिनेशन सेंटर जाएगा वहां तक जाने के लिए, और एक कॉपी का यूज करना है वहां से आने के लिए। यानी कि जब आप बस में बैठेंगे तो आपको अपना एडमिट कार्ड दिखाना नहीं है, एक कॉपी उसकी देनी पड़ेगी एक बार यात्रा करने के लिए, और जब दूसरी बार आएंगे तो वो कॉपी आपको दोबारा उधर से देनी पड़ेगी। तो दो कॉपी की आपको जरूरत पड़ेगी बस में ट्रैवल करने के लिए। साथ ही में जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा वो आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट ही जाएगा जहां तक जहां तक संभावना है, क्योंकि जो नई नियमावली लगा बनाई थी कि यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं एक जुलाई 2024 को अधिसूचित जो की गई थी अधिनियम, उसके अकॉर्डिंग यही है कि आपकी जो परीक्षा होगी वो दूसरे जिले में कहीं ना कहीं होगी, तो उसी के हिसाब से आप सभी को जाना है। अब यहाँ पे बात जो आती है वो आती है एडमिट कार्ड के बारे में कि यहाँ पे एडमिट कार्ड किसका जारी होगा और किसका जारी नहीं होगा। तो आप सभी को बता दें कि देखो, अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया है, ठीक है, अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया था, भले ही आप जो 17 एंड 18 फरवरी को जो एग्जामिनेशन हुआ था अगर आप उसमें अपीयर नहीं हुए हैं तब भी आप इस परीक्षा में सम्मिलित होंगे और आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। ठीक है, ये चीज यहाँ पे क्लियर रखना, क्योंकि पहले ही इसके बारे में जानकारी दे दी गई थी कि जिन व्यक्तियों ने इसके लिए आवेदन किया है उन सभी व्यक्तियों का री एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। यानी कि ऐसा नहीं है कि अगर आप 17-18 फरवरी को एग्जामिनेशन आपने नहीं दिया था तो एडमिट कार्ड नहीं आएगा, बिल्कुल से आएगा, सभी कैंडिडेट का आएगा जिसने भी फॉर्म अप्लाई किया है। तो ये पॉइंट क्लियर हो गया। इसके बाद यहाँ पे बात आती है कि आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो कौन सी डेट को आएंगे और किस तरीके से आपके एडमिट कार्ड रिलीज होने हैं। जो बच्चे UP Police Constable की तैयारी कर रहे हैं इनके लिए 20 प्रैक्टिस सेट यहाँ पे मिल जाते हैं डिटेल सॉल्यूशन के साथ, जो कि पूजा पब्लिकेशन के आप सभी को मिल जाएंगे UP Police Constable के लिए।
चारों सब्जेक्ट के आप सभी को यहाँ पे कवर किया जाता है, तो आप सभी के लिए बेस्ट बुक ये मिल जाती है जिसका कंटेंट आपके लिए काफी हेल्पफुल एग्जामिनेशन में रहेगा। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो यहाँ पे कंप्लीट गाइड बुक भी आप सभी को मिल जाएगी, जिसमें एक ही बुक में चारों सब्जेक्ट आप सभी को देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें आप सामान्य हिंदी हो गया, सामान्य ज्ञान हो गया, रीजनिंग हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, इसके सभी के क्वेश्चन आपको दे रखे हैं। साथ ही में आप सभी को चार PYQ भी यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएंगे, 17-18 फरवरी वाले जो एग्जामिनेशन हुए थे विद OMR सीट, तो OMR सीट भी आप सभी को मिल जाएगी, जिससे कि आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और ये बुक भी आपको पूजा पब्लिकेशन की मिल जाएगी। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाके आप इन बुक को परचेस कर सकते हैं या नियर बाई बुक स्टोर से भी जाके खरीद सकते हैं और अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो पॉइंट निकल के आता है कि जो एडमिट कार्ड होंगे वो कब तक जारी हो जाएंगे, अब यहाँ पे ये भी पॉइंट आप सभी का क्लियर कर देते हैं। तो देखो, एग्जाम डेट को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट के दिमाग में अलग अलग चीजें थी कि एग्जामिनेशन अब अक्टूबर में होगा, सितंबर में होगा, नवंबर में होगा, यानी जिसकी जैसी मर्जी वो उसके अकॉर्डिंग कह रहा था। लेकिन हमने आपको कहा था कि भर्ती बोर्ड अपनी पूरी तैयारियां कर चुका है और शासन से अनुमति मिलने के बाद ये सारी चीजें हो जाएंगी। जो पूरा काम है वो केवल 6 अगस्त तक है। 6 अगस्त के बाद कभी भी आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोगों को इस चीज में भी दुविधा थी, मानने के लिए तैयार नहीं थे, तो वो अपने ही खोएंगे, हमारा कुछ भी नहीं खोएंगे, क्योंकि आप सभी को जानकारी दी जा रही है इसलिए कि आप सभी पहले से तैयारी करते रहें। क्योंकि अगर मैं आपसे ये कह रहा हूं कि एग्जाम जल्दी होगा, अगर आप ज्यादा तैयारी करते हैं तो इसमें आपका कोई भी लॉस नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे कहता हूं कि 4 महीने बाद एग्जामिनेशन होगा तो आप उसी तरीके से तैयारी करेंगे और जल्दी एग्जामिनेशन हो जाएगा तो आपका सीधा सीधा लॉस होगा। तो इसीलिए मैं आप सभी को ये सारी चीजें बता रहा था, हर एक छोटे से मोटा नोटिस मैंने आप सभी को प्रोवाइड कराया है। अब यहाँ पे मैं एडमिट कार्ड के बारे में बात करूं तो देखो, आप सभी को पता है कि सबसे पहला जो एग्जाम डेट है वो है आपकी 23 अगस्त। 23 अगस्त से पहले सभी के स्टेटस जारी किए जाएंगे। स्टेटस में आप अपना city and exam date check कर सकते हैं और ये कब तक चलेंगे आप सभी को पता है कि 31 अगस्त तक आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा। तो यहाँ पे आपके स्टेटस जो जारी होंगे वो लगभग 7 दिन पहले जारी हो जाएंगे। तो उम्मीद है कि 15 अगस्त के अप्रोक्स या 15 अगस्त से एक आध दिन बाद आप सभी को आपके जो स्टेटस होंगे वो देखने के लिए मिल जाएंगे, जिसमें केवल आप ये चेक कर पाओगे कि आपकी एग्जाम डेट कौन सी है एंड आपका एग्जाम सिटी कौन सा है, जिससे आप अपनी सुविधा अनुसार वहां पे जा सकें और अपनी जो भी व्यवस्था है वो वहां पे कर सकें। और आपका जो एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा जिसमें आप सभी का एग्जामिनेशन सेंटर दिखेगा वो 2 से 3 दिन पहले ही, संभवतः यही रहेगा कि 2 से 3 दिन पहले ही आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। यानी डेट एंड सिटी वाला स्टेटस तो आपको लगभग 6 से 7 दिन पहले दिख जाएगा, लेकिन एग्जाम कहाँ, सेंटर कहाँ गया है, कौन से स्कूल में गया है, एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, वो आपको लगभग 2 से 3 दिन पहले ही देखने के लिए मिलेगी। तो अब आपका जो टारगेट होना चाहिए वो ये नहीं होना चाहिए कि Admit card कब आएगा, स्टेटस कब दिखेगा। अब आपका जो टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए साठ हजार दो सौ चौवालीस वैकेंसी में से एक सीट को कंफर्म करना, और इसके लिए आपको जी तोड़ तैयारी करनी है क्योंकि लगभग 30 दिन का समय आप सभी के पास बचा है और ये 30 दिन आपका भविष्य निर्धारित करेगा। अगर आपने ये 30 दिन सही तरीके से तैयारी कर ली तो निश्चित तौर पे आपको वर्दी मिल सकती है, और अगर आपने इसमें ढील दी तो फिर ईश्वरी मालिक है क्या क्या होगा, क्योंकि इसके बाद फिर आपके पास समय ही समय है बर्बाद करने के लिए, समय ही बचेगा, बाकी तो कुछ आपके पास रहेगा नहीं। तो बेहतर यह है कि आप तैयारी करें अच्छी तरीके से फुल डेडिकेशन के साथ, ताकि आपका और आपके माँ बाप का सपना जरूर से पूरा हो पाए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।